samrat choudhary जी जो हैं वो मानसिक रूप से उनका दिवालियापन हो गया है, वो विक्षिप्त हो गए हैं। जिस तरह से वो मुरेठा बांधे रहते हैं उसकी गर्मी उनको बेचैनी बेचैन कर रही है। मन की बात का बंद कीजिए, काम की बात करके देखिए और जनता के बीच घूम के बताइए, जनता आपको बताएगी। है हिम्मत। जिस तरह का आरोप विजय सिन्हा जी, samrat choudhary जी लगा रहे हैं, एक बार देख लीजिए कि विभाग किनके पास था। नंदकिशोर यादव, नितिन नवीन, कई और नाम हैं जो इन्हीं के भाजपा के नेता थे और जांच होगी, जांच में जो घोटाला हुआ है वो सारी चीज़ें सामने आएंगी।
नमस्कार, मैं हूं सैफ, आप देख रहे हैं ek news 24। हमारे साथ अनुप्रिया जी हैं, जेडीयू के प्रवक्ता हैं, हम बातचीत करेंगे। आ, samrat choudhary हैं, आ, जो जेडीयू BJP के प्रदेश अध्यक्ष हैं, लगातार आप पे वार कर रहे हैं, कई ऐसी वाणी का इस्तेमाल कर रहे हैं।
देखिए, samrat choudhary जी जो हैं वो मानसिक रूप से उनका दिवालियापन हो गया है, वो विक्षिप्त हो गए हैं। जिस तरह से वो मुरेठा बांधे रहते हैं उसकी गर्मी उनको बेचैनी बेचैन कर रही है और जो भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं वो पता चल रहा है कि वो किस, कहाँ उनकी क्या परवरिश उनकी है। और बिहार के माननीय मुख्यमंत्री जो निर्वाचित मुख्यमंत्री हैं उनके बारे में इस तरह की अमर्यादित भाषा शोभनीय नहीं है। अगर वो जिस जिम्मेदारी की बात करते हैं, तो मैं पूछना चाहती हूँ कि गुजरात के मोरबी में जब पुल के उद्घाटन के पाँच दिन के बाद में 135 लोग जो मारे गए थे, उसकी नैतिक जिम्मेदारी किसको लेनी चाहिए? कई ऐसी गोवा में पुल गिर गया, कर्नाटक में पुल गिर गई जो एनडीए शासित है और आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी के शासनकाल में गिरा है, तो उसकी नैतिक जिम्मेदारी लेते हुए प्रधानमंत्री मोदी जी को नदी या नाले में जाकर के चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए।
भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, लगातार कहते रहते हैं कि भ्रष्टाचार से भरपूर है नीतीश कुमार की सरकार।
भ्रष्टाचार से अगर हाँ उनको उनको देखना है तो देश घूम लें, जनता से मिल लें, मन की बात का बंद कीजिए, काम की बात करके देखिए और जनता के बीच घूम के बताइए कि जनता आपको बताएगी। है हिम्मत, है हिम्मत। मन की बात करते हैं हम, तो काम की बात करते हैं। याद होगा आपको जनव-, जनवरी में जिस तरह से मुख्यमंत्री जी कड़ाके की ठंड में घूम रहे थे जनता के बीच में, लेकिन उनके प्रधानमंत्री जी क्या करते हैं, मन की बात करते हैं। और भ्रष्टाचार उनको जनता बताएगी 2024 में कि भ्रष्टाचारी कौन है।
लगातार कहीं ना कहीं घेर रहे हैं, लगातार कहा जा रहा है कि जो विपक्षी दल है, छोटे-छोटे विपक्षी दल तमाम मिलकर एक महागठबंधन बना रही है, कोई काम का नहीं है।
देखिए, ये एक तरह का विलाप है और पता है उनको कि 2024 में देश की जनता जो है उनको अब भाजपा मुक्त भारत कर देगी। तो छोटे-छोटे दल और छोटे-छोटे ये जो लोग कह रहे हैं, वो छोटे दल और छोटे लोग जो हैं वो देश की आवाज़ हैं। और यही देश जो लोकतंत्र जहां हमारा खतरा है, जिस देश में बेटियां सुरक्षित नहीं हैं, जिस देश में युवा बेरोजगार है, जिस देश में महिलाएं अपने घर को नहीं चला पा रही हैं, वो सभी मिलकर के इनको बताएंगी कि ये छोटे दल क्या कर सकते हैं। ये छोटे दल ही उनके अहंकारी राजा जो हैं प्रधानमंत्री मोदी जी, उनको शासन से हटाएंगे।
लगातार जो पुल गिर गई है, ये कहीं ना कहीं आ, देखना चाहिए आप लोगों को इसका।
देखिए, जो पुल की बात है, मैं आपको बता दूं कि जब पहली बार यह पुल गिरी थी वह 30 अप्रैल 2022 की घटना थी, जिस समय में जो पथ निर्माण विभाग था वो भाजपा के नेता नितिन नवीन जी के पास में था और उनके उनको पता है कि वो जो आईआईटी रुड़की के द्वारा इस पे जांच हुई थी, आईआईटी रुड़की ने कहा पहली दिशा में कि डिज़ाइन में फॉल्ट है। और मैं आपके चैनल के माध्यम से बता दूं कि एक जो भ्रम फैलाया जा रहा है वहाँ किसी तरह का कार्य नहीं था, कार्य बाधित था, क्योंकि वो एरिया ही पूरा सेक्शन ही वो डैमेज था और उस पर किसी तरह का कार्य नहीं हो रही थी और इस पूरे डिज़ाइन को चेंज करना था। लेकिन जिस तरह का आरोप विजय सिन्हा जी, samratchoudhary जी लगा रहे हैं, तो एक बार देख लीजिए कि विभाग किनके पास था। नंदकिशोर यादव, नितिन नवीन, कई और नाम हैं जो इन्हीं के भाजपा के नेता थे और जांच होगी, जांच में जो घोटाला हुआ है वो सारी चीज़ें सामने आएंगी।
तमाम विपक्षी दल 12 तारीख को बैठने वाले थे, लेकिन अब वो नहीं बैठ करके 23 तारीख को बैठेंगे। ये क्या रणनीति बनेगी उसमें?
देखिए, जो 12 तारीख की बैठक होनी थी बिहार की धरती पटना में, उस बैठक का स्थगित होने का कारण मुख्य था कि कई ऐसे दल थे जिनके प्रमुख नेता उस समय में अवेलेबल नहीं थे, इसलिए वो बैठक रद्द हो गई। लेकिन वही बैठक और अन्य दल जो प्रमुख नेता हैं, जितने भी दल हैं, वो 23 तारीख को फिर से होनी है, जिसमें कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष और कांग्रेस के नेता राहुल गांधी जी आएंगे, ममता बनर्जी पहुंच रही हैं, टीएमसी की नेता है और बंगाल के मुख्यमंत्री हैं, अरविंद केजरीवाल पहुंचेंगे, अखिलेश यादव जी पहुंचेंगे और कई ऐसे दल हैं, महत्वपूर्ण दल जो देश में भाजपा के खिलाफ लड़ेगी, क्योंकि यह सरकार अहंकारी सरकार है, उसके खिलाफ है जितने, और हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी का प्रयास है कि आधा अधिकाधिक जो जितने भी विपक्षी दल हैं जो गैर भाजपा है वो शामिल हो और देश के लोकतंत्र को बचाएं।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। तो हमारे साथ अनुप्रिया जी थी जो कि जेडीयू के प्रवक्ता हैं। इन्होंने क्या कुछ कहा है आप इस वीडियो के माध्यम से देखिए। यदि आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर करें। कैमरामैन जैकी के साथ सैफ की रिपोर्ट, पटना।